सम सम तम तम पम पम झम झम झीम झीम श्रीम श्रीम द्राम द्राम ध्रीम ध्रीम द्रावे द्रावे नमो रते भगवते श्रीमते। ओम ह्रीं क्रोम मम पापम खंडे खंडे जही जही दह दह पच पच पाचे पाचे। ओम नमो अरम झम झीम श्रीम हम स ज व ह व प ह छाम छीम छूम छे छो छम छ श्रीम राम ह्रीं रूम ह्रीं रोम रम रह द्राम ध्रीम द्रावे द्रावे नमो रते भगवते श्रीमते। ठ ठ अस्माकं संत शिरोमणि आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनिराज संसंगस्य श्रीमान स्वप्निल जी रमेश जी काले, श्रीमती ज्योति जी निखिल जी सौभाग्यवती वर्षा, श्रीमती सोनाली यशेष काव्या, श्रीमती शकुंतलाबाई जी काले, शिरपुर निवासी समस्त परिवारस्य श्रीमान पुष्कर जी, श्री शांत जी अम्बल, श्रीमती विशाखा जी, कुमारी मोक्षदा, सन्निधि सन्निधि सिद्धाली, श्रीमती अपेक्षा आदेश सम्यक्ता पिंपलदरी निवासी समस्त परिवारस्य श्रीमान दिलीप जी बुरे समस्त परिवारस्य श्रीरस्तु सदास्तु वृद्धिरस्तु, बोलो सदास्तु, तुष्टिरस्तु पुष्टिरस्तु शांतिरस्तु कांतिरस्तु कल्याणमस्तु स्वाहा। समस्त अभिषेक शांतिधारा करता परिवारस्य कार्य सिद्ध्यर्थ सर्वविघ्न निवारणार्थ श्रीमद्भगवत अर्हत सर्वज्ञ परमेष्टि परम पवित्राय नमो नमः। समस्त अभिषेक शांतिधारा करता परिवारस्य श्री शांति भट्टारक पाद्म पद प्रसादात् सद्धर्म शिवलायु आरोग्य ईश्वर अभिवृद्धिरस्तु सद्धर्म स्वशिष्य परशिष्य वर्ग प्रसिद्धन्तु नः।
आज हम 21वें तीर्थंकर नेमिनाथ भग, नमिनाथ भगवान के संदर्भ में चर्चा कर रहे हैं और आप सब लोग जानते होंगे वही मिथिलापुरी नगरी है जिस मिथिलापुरी में तीर्थंकर मल्लीनाथ का जन्म हुआ। उसी मिथिलापुरी में इक्ष्वाकु वंश में विजयरास और बप्रा देवी की पावन आंगन में नमिनाथ भगवान का जन्म हुआ। उनका तपा हुआ शरीर स्वर्ण के समान था और जिनके एक हज, दस हजार वर्ष की आयु थी और पंद्रह धनुष की जिनकी काया थी, जिन्होंने अश्विनी कृष्ण एक को अश्विनी नक्षत्र में गर्भ धारण किया और आषाढ़ कृष्ण दशमी स्वाति नक्षत्र में जिनका जन्म हुआ, जिन्हें ने तप के लिए एक मन बनाया था, जिन्होंने वह आषाढ़ कृष्ण ग्यारह अश्विनी नक्षत्र में और बकुल वृक्ष के नीचे बैठ करके उन्होंने तपस्या की थी।
और तीर्थंकर नमीनाथ जी को मार्ग शीर्ष अर्थात अघन शुक्ल ग्यारस को अश्विनी नक्षत्र में केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई। उनके प्रमुख गणधर सुप्रभ और आरिका गणनी मंगनी और प्रमुख श्रोता विजय थे। मोक्ष की प्राप्ति वैशाख कृष्ण चतुर्दशी के दिन अश्विनी नक्षत्र में समेत शिखर के से हुई। इन्हीं नमीनाथ भगवान का स्मरण करते हुए प्रमुख तार्किक विद्वान आचार्य समंतभद्रदेव कहते हैं कि भगवान आपकी स्तुति करने वाले भव्य पुरुष के पुण्य शासक साधक प्रशस्त परिणाम होने के लिए आपकी भक्ति होती है। उस भक्ति के काल में या उस स्तुति के काल में कोई पूज्य पुरुष हो अथवा ना हो, अथवा और उस स्तुति के करने वाले भव्य पुरुष को उसके फल की प्राप्ति हो अथवा ना हो, संसार में स्वाधीनता से कल्याण व सम्यक दर्शन आदि मोक्ष मार्ग के सुलभ होने पर क्या विद्वान विचार करने वाले विवेकी जन सदा आपकी पूजन करने के लिए आपको पूज्य मान करके तैयार रहते हैं। इसलिए आप जिनेंद्र भगवान नमी जिनेंद्र की स्तुति ना करें, ये कभी संभव नहीं हो सकता है। हर व्यक्ति स्तुति अवश्य करेगा। नमीनाथ भगवान का स्तवन करते हुए आचार्य समंतभद्रदेव ने एक और विशेष बात कही। उनका कहना यह है कि आप धीमान यानी विशिष्ट बुद्धि से और ब्रह्म अर्थात शुद्ध आत्मा के स्वरूप में स्थिर चित्त वाले हैं। आपके द्वारा संसार रूपी बंधन के मूल कारण जो है नष्ट कर दिए गए हैं, इसलिए आप विद्वानों के लिए मोक्ष मार्ग हैं। और हे भगवान, आपके केवल ज्ञान रूपी ज्योति की संपदाओं के किरण से सुशोभित होने के कारण से आप सुगत, कपिल, ईश्वर आदि अन्य मतावलंबियों जन ग्रीष्म ऋतु के सूर्य के दैदीप्यमान रहने पर जुगनुओं के समान आपके सामने अन्य मत वाले हो जाते हैं। इसके बाद आचार्य समंतभद्रदेव ये कहते हैं आपके उपदेश में, तत्व उपदेश में सप्तभंगी है।